हाई फ्रेंज देखिए आज मैं आपके लिए नाकुमाट का जो वैराइटी है वो दिखाने की कोशिश कर रही हूँ स्टाउक पूरा तो दिखा नहीं पाएंगे लेकिन जो जो वैराइटी अभी एवेलेबल है मैं दिखा देती हूं आपको देखिए यह है बटर वाला बटर ग्रे रोस्ट देखिए सब अच्छे से दिखा देती हूं इस तरह के पीसे सोंगे बटर जो है अभी वो ज्यादा रोस्ट किया होगा इस तरह के ब्लैक में आएगा बीच बीच में एक दो पीस आपको इस तरह के रेड भी मिल सकता है मतलब भी बहुत ज़्यादा क्रंची है अर्धी है बटर तो अर्धी होता है क्रंची होने से एक चीज़ अच्छा लगता है कि यह गम्मी इसका जो गम्मी वाला टिक्स्चर है वह थोला कम लगता है पापर जैसा बहुत यह कि एकदम पतले-पतले पीसेस में होते हैं देखिए और यह देखी कितना हाड होता है ज्यादा रोस्ट करने से लेकिन बीच में से यह ऐसा ही होगा उपर से यह काला हिस्सा होता है क्योंकि यह ज्यादा रोस्ट किया होता है ज्यादा रोस्ट करने से मिट्टी में कोई भी स्मेल नहीं आता है यह है बटर यह आपको अभी इस त कर वाए हैं क्योंकि यह से क्या होता है मिट्टी अगर कच्छा रहेगा तो उसमें स्मेल आ जाएगा तो इसलिए हमने रोज ज्यादा कर वाए है कि बहुत अच्छे स्टॉक है इस बार का नकुमट का स्टॉक बहुत ही अच्छा है मैंने बहुत दिनों से वीडियो अच्छी तरह से डालनी पाड़ी थी नकुमट का और भी डालेंगे क्योंकि नकुमट इतना अच्छा है अभी स्टॉक में से हम तो खानी पाएंगे अभी जब हम अपना इतिंग वीडियो बनाएंगे तो अलग से बनाएंगे अपने स्टॉक में से देखी यह रोस्टेड वाला स्टॉक है यह इस तरह के साइज में है चोटे साइज में भी है और अभी ब्लैक हॉल ड्राइफूट सभी स्टॉक में है लेकिन हम यहापे लाएं नहीं दिखाएं और इसको थोड़ा पानी में डालके पानी में भिगो के इसका कलर भी आपको दिखाते हैं देखी यह नॉन रोस्टेर अ कि या और नॉन रोस्टेड नमत थोड़ा और भी पानी में पिल स्कों दिखाते हूं यह है नॉन रोस्टेड नाकूमट नॉन रोस्टेट थोड़ा गम्मी होता है थोड़ा सा गम्मी होता है स्लाइटली और इसके सामने आप देखी यह हाफ रोस्टेट सभी मैं सामने से दिखाती हूँ यह फुल रोस्टेट यह नॉन रोस्टेट यह हाफ रोस्टेट देखिए यह हाफ रोस्टेट है हाफ रोस्टेट को मैं थोड़ा पानी में डालके आपको वीडियो को दिखाते हैं वीडियो हम अच्छे से बाद में बनाएंगे सभी का टाइम नहीं मिल रहा है इसलिए थोड़ा थोड़ा बीजी चल रही थी है चल रही हूँ अभी भी तो हम अच्छे से वीडियो बनाएंगे और यह है ड्राइपूट जो जिसको हमने तोड़ा है यह अंधर से भी ब्लैक होता है देखी ड्राइपूट ब्लैक हॉल सभी एविलेबल है इसको भी थोड़ा पानी में डालके आपको दिखाते है कलर इसका देखी बहुत ज्यादा अर्दी है यह एकड़म मुझे तो दो-चार मैंने जो टेस्ट किया मुझे कोई भी गिडिनेस नहीं लगा नकुमाड बहुत दिनों से नहीं था मुझे भी बहुत पुरशानी हो डेहे थी क्योंकि नकुमाड को भी क्ले में इस नकुमाड का टेस्ट पूरा अलग होता है उसका टेक्सचर अलग कोई गमडेस नहीं है इसमें बहुत अर्दी होता है यह देखिए यह रोस्टेड वाला नकमट इसको पानी में डालने से भी यह कितना ब्लैक होता है इसका स्मेल बहुत अच्छा रहा है अभी बटर वाला भी बहुत अच्छा है है कि लेकिन हमने ज्यादा रोस्ट किया है इसको क्योंकि आपको अच्छा लगे क्रंची लगे जिनको थोड़ा क्रंची कम लगे ऐसे नकमट अगर चाहिए बटर बला जो नौन रोस्टेड में भी हमने लाए हैं देखिए यह से मिट्टी है यह रोस्टेड में है और यह है पानी में ड़लू दालत करना पर आधो यह देखिए यह है यह मुलतानी जैसे मुझा दिखने में लग रहा है लेकिन यह लिट्टानी नहीं है यह बटर का इन रोस्ट है मुलता नी है इस माध अच्छी मिल और आसंगे लाड़े सो है बटर गरे रोस्ट उसका नॉन रोस्ट इपिसे से यह देखिए और नॉन रोस्ट नाकुमत हम एक तीन हम इसको और मुलतानी को अलग से दिखाएंगे क्योंकि आप लोग को जाएगा कि दूनों सेम चीज है सेम चीज है नहीं यह अलग है मुलतानी अलग है बहुत उने और रोस्ट करने के टाइम यह थोड़ा पापर जैसा ऐसे पतला पतला पिसेस में हो जाता है देख लीजिए यह नॉन रोस्टेड है और यह सेमी रोस्टेड है दूनों का कलर का प्रक देख लीजिए यह रोस्टेड है यह नॉन रोस्टेड यह सेमी रोस्टेड सभी का स् जो हम इस पर लाए है वो है बट्राइगरी रोस्ट काई नॉन रोस्टेड वाला स्पॉम ओके बाई प्रेंस